नमस्कार दोस्तों, चारपाई को शुरू करने से पहले किस बात की तैयारी की जाती है, किस प्रकार से तैयार की जाती है, आज मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। तो हमें पहले ऐसी लकड़ी की या स्टील की कोई चारपाई ले लेनी है। आप देख लीजिए इसका ये पाया है इस प्रकार का, और ये देखो इसकी ये जो लकड़ी है इस प्रकार से, ये देखिए, और ये भी देखो पाया है इस प्रकार से। तो आप इस प्रकार से ये ले सकते हो। उसके बाद में आप देखिए ये बड़ी लकड़ी है इसकी इस प्रकार से यहाँ पे, और यहाँ पे भी ये पाया है और ये भी इस प्रकार से है। तो उसके बाद में हमें ये वाई गूंथ लेनी है। ये वाई किस प्रकार से गूंथी जाती है इसका वीडियो आप देख सकते हो, मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां जाकर ये वाई किस प्रकार से गूंथी जाती है उसके बारे में आप पूरा वीडियो या पूरा प्रोसेस देख सकते हो। तो आपको अगर ये नाम वाली चारपाई या फूल वाली चारपाई बनानी है तो आपको ये दो वाई गूंथनी पड़ती है। तो ये किस प्रकार से बनाई जाती है उसका वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां जाके देख सकते हो। और उसके बाद में यहाँ पे इसको टाइट बांध दिया जाता है इस प्रकार से, आप देखिए ये इस प्रकार से बांधना है। और ये अभी तक बांधा नहीं है तो इसको भी इसकी सहायता से ये रस्सी जो ऊपर पहले से हमने छोड़ दी है इसको बांधने के लिए, इसकी सहायता से आप यहाँ से कस कर इस प्रकार से बांध सकते हो इस प्रकार से। और इस साइड से भी ये रस्सी छोड़ दी हमने, तो इसको यहाँ से भी इस प्रकार से टाइट कस कर बांध देनी है इस प्रकार से। और आगे आप देख लीजिए यहाँ पे भी ये दो बनाया है और यहाँ पे भी ये दो बनाया है। तो आगे ये ताना किस प्रकार से बनाएंगे, यहाँ बीच में देख लीजिए, यहाँ पे ताना बनाया जाएगा, ताना खींचा जाएगा, वो किस प्रकार से खींचा जाएगा उसका मैं वीडियो आगे अपलोड करूंगा। और आप थोड़ा देखना चाहते हो तो मैं उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे देता हूँ पिछले वाली चारपाई का, तो वो भी आप देख सकते हो। और नया किस प्रकार से खींचते हैं तो उसके बारे में वीडियो आगे अपलोड करूँगा, आप देखना मेरे इस चैनल पर। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक कर दे और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दे, ताकि जब भी मैं इसका ताना खींचकर आगे की चारपाई बनाने का प्रोसेस आपको बताऊं तो आपको इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आपकी इसको पूरा जानकारी आप देखते रहें। तो ये जो चारपाई मैं बनाने जा रहा हूँ ये नाम वाली चारपाई बनाऊंगा इसमें, तो आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में नाम लिख कर आपको दिखाऊंगा। तो आप भी अपनी चारपाई में हिंदी और इंग्लिश दोनों में नाम आसान तरीके से लिख सकते हो। और इसको बनाने के लिए कौन सी रस्सी यूज की जाती है वो भी आप देख लीजिए, मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों देखिए इसको बनाने के लिए ये इस प्रकार की रस्सी यूज की जाती है। ये देखो ऐसी होती है, बहुत मुलायम सी होती है और देखो यहाँ पे चमक दिखाई देती है, बहुत चमकीली रस्सी है ये देखिए। और हाथ लगाने पे आपको ऐसे लगेगा बहुत चिकनी रस्सी है। तो ये देखिए इस प्रकार की होती है। और ये सफ़ेद रस्सी है और ये रेड रस्सी है, ये भी इसी प्रकार की होती है चिकनी रस्सी। आप देख लीजिए ये बहुत ही चिकनी होती है और चमकीली भी होती है साथ में। तो आप भी इस प्रकार की रस्सी यूज कर सकते हो। और आगे इसकी बनाने के लिए आगे का पूरा प्रोसेस मैं इसी चैनल पर बताऊंगा, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें।